देख सकते हैं मैं अगर प्रॉक्सिमिटी सेंसर पे हाथ रख रहा हूँ तो स्पीकर्स की जो प्लेसमेंट है ऑडियो की, वो ऑटोमेटिकली स्पीकर के थ्रू नहीं आ रही है, वो ईयरपीस से आ रही है। सो ये सिंपल सी trick है, आप यूज़ कर सकते हैं। ओके सो नेक्स्ट trick जो हमारे पास यहाँ पे है वो ये है कि आप कैसे अपना नंबर बिना रिवील करें या फिर किसी और नंबर से, जैसे कि अमेरिका के नंबर से कैसे whatsapp को यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको फ़ोन की अपनी जाना है सेटिंग्स में, देन डुअल ऐप feature से आपको अपने whatsapp को क्लोन करना है, आई मीन दूसरा whatsapp बनाना है एक और। लेकिन अगर आपके फ़ोन में डुअल ऐप का feature नहीं है तो कोई बात नहीं, आप एक ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं जिसका नाम है पैरेलल स्पेस। उसका लिंक मैंने आपको दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं और whatsapp का क्लोन बना सकते हैं अपने किसी भी फ़ोन में, endroied फ़ोन में। देन whatsapp का क्लोन बनाने के बाद आपको एक और ऐप को इंस्टॉल करना है प्ले स्टोर से जिसका नाम है प्रीमो। उसका लिंक भी मैंने आपको दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो आपको उस ऐप को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन करना है, देन आपको साइन अप करना है इस ऐप में अपनी इन्फॉर्मेशन को एंटर करके, देन आपका अकाउंट बन जाएगा। आपको ईमेल वेरीफाई करना है सबसे पहले यहाँ पे, most इंपॉर्टेंटली ईमेल वेरीफाई करने के बाद आपको लेफ्ट साइड में एक यूनिक आपका नंबर मिलेगा जो कि अमेरिका का नंबर है, प्लस वन से स्टार्ट होता है। तो आपको उस नंबर को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद जो हमने अभी whatsapp क्लोन किया था उसमें आपको जाना है एंड देन आपको उस क्लोन whatsapp में साइन अप करना है बेसिकली, और इस नंबर को एंटर करना है। इस नंबर को एंटर करने के बाद आपको वो whatsapp इस नंबर पे एसएमएस सेंड करेगा, बेसिकली ओटीपी सेंड करेगा। लेकिन एसएमएस पर आपको एक एरर आएगा कि हम आपको एसएमएस नहीं भेज पा रहे हैं whatsapp, तो आपको क्लिक करना है गेट आ कॉल पे, और जैसे ही आप गेट आ कॉल पे क्लिक करते हैं आपको एक कॉल आएगा प्रीमो ऐप के थ्रू। तो आपको प्रीमो ऐप में जो कॉल आएगा उसको पिक करना है, कोड को सुनना है ओटीपी को जो लड़की बताएगी, और देन आपको वो कोड को whatsapp में एंटर करना है और आपका एक और whatsapp अकाउंट बन जाएगा, वो भी दूसरे नंबर से जो आपका नहीं है, एक फॉरेन नंबर ये है। देन आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स को प्रैंक करने के लिए या फिर जो भी आपको करना है। और ये आप कर सकते हैं अपने रेगुलर whatsapp के साथ भी अगर आपको करना है तो, बट मैंने यहाँ पे दूसरा whatsapp बनाया क्योंकि मुझे दोनों अकाउंट यूज़ करने थे। और नेक्स्ट trick जो हमारे पास है उसको यूज़ करके आप अपने फ्रेंड को अनॉय कर सकते हैं, परेशान कर सकते हैं एक ही मैसेज को थाउजेंड ऑफ टाइम भेज के। तो उसके लिए आपको एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा जो कि प्ले स्टोर पर नहीं है, तो आपको उस ऐप को डाउनलोड करने के लिए मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, डायरेक्ट लिंक, तो वहां से आप उस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। देन आपको उस ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको एक विंडो आएगी जहां पे आपको टेक्स्ट एंटर करना है जो भी आपको अपने फ्रेंड को भेजना है। देन आपको ऑप्शन मिलेगा अमाउंट का, तो यहाँ पे आपको डालना है कितनी बार आपको ये एसएमएस या टेक्स्ट मैसेज भेजना है whatsapp पे अपने फ्रेंड को। तो यहाँ पे आप कुछ भी डाल सकते हैं, यहाँ मैं डाल रहा हूँ सिक्स हंड्रेड, आप थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड कुछ भी डाल सकते हैं। देन आपको क्लिक करना है सेंड पे और whatsapp यहाँ पे ओपन हो जाएगा। आपको सेलेक्ट करना है कि आपको ये स्पेशल मैसेज किसको भेजना है, और फिर आप जैसे वो करते हैं आप सिंपली वो मैसेज थाउजेंड्स ऑफ टाइम आपके फ्रेंड को चला जाएगा और वो बेसिकली इरिटेट हो जाएगा। और नेक्स्ट trick जो है वो ये है कि आप whatsapp पे इटैलिक, बोल्ड या फिर स्ट्राइक टेक्स्ट और एक डिफरेंट फ़ोन में भी मैसेज भेज सकते हैं जो कि फिक्स्ड एस वाई एस फ़ॉन्ट है, माइक्रोसॉफ्ट का बहुत पुराना फ़ॉन्ट है ये। तो ये सब आप कैसे कर सकते हैं, आपको सिंपली कुछ सिंबल्स को, स्पेशल करेक्टर्स को ऐड करना है अपने मैसेज के स्टार्ट और एंड में जो आपको दिख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे। आपको बोल्ड के लिए स्टार यूज़ करना है, इटैलिक के लिए आपको अंडर स्क्वायर यूज़ करना है और स्पेशल फ़ॉन्ट के लिए कुछ अलग है। तो ये सब आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, इनका यूज़ करके आप एक नए वे में whatsapp पे मैसेज भेज सकते हैं। और नेक्स्ट trick जो है वो ये है कि अगर आपको आपके फ्रेंड ने या बॉयफ्रेंड ने, गर्लफ्रेंड ने ब्लॉक कर रखा है whatsapp पे, तो आप कैसे उनके अकाउंट से खुद को अनब्लॉक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जाना है whatsapp में, देन अगेन तीन डॉट्स में, सेटिंग्स में, अकाउंट में, देन डिलीट माई अकाउंट, और यहाँ पे आपको अपना नंबर कंफर्म करना है और डिलीट माई अकाउंट कर देना है। मैं यहाँ पे ऐसा नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मेरे को किसी ने ब्लॉक नहीं किया, बट मैं आपको बताता हूँ क्या करना है आपको आगे। ये करने के बाद आपको whatsapp को अनइंस्टॉल करना है अपने फ़ोन से, देन आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ये इंपॉर्टेंट है, ऐसा मत सोचना कि इससे कुछ नहीं होगा। रीस्टार्ट करने के बाद आपको प्ले स्टोर में जाना है या ऐप स्टोर में, देन आपको वहाँ से whatsapp को फिर से इंस्टॉल करना है। अगेन आपको सब कुछ करना है, साइन अप वगैरह जो फॉर्मेलिटीज़ हैं, ओ टी पी, वो सब करने के बाद अब अगर आप उस बंदे को मैसेज करते हैं जिसने आपको ब्लॉक किया हुआ था, तो आप उसे मैसेज कर पाएंगे और वो देख भी पाएगा। बेसिकली अनब्लॉक आप हो जाएंगे उसके अकाउंट से। और नेक्स्ट trick जो है वो ये है कि आप कैसे whatsapp का बीटा टेस्टर बन सकते हैं और जो आने वाले फीचर्स हैं whatsapp में उनका सबसे पहले एक्सेस कैसे पा सकते हैं। तो उसके लिए आपको एक लिंक पे जाना होगा जो कि प्ले स्टोर का लिंक है, वो मैंने आपको दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो आपको उस लिंक पे जाना है एंड मेक श्योर आपने अपने गूगल अकाउंट से साइन इन किया हुआ है जो कि सेम होना चाहिए जो आपने प्ले स्टोर में भी यूज़ किया है। उसके बाद आपको क्लिक करना है बिकम अ टेस्टर पे। जैसे ही आप ये करते हैं आप whatsapp के बीटा टेस्टर बन जाएंगे और आप फिर जाएंगे प्ले स्टोर में सेम गूगल अकाउंट से, और आपको अगर whatsapp का कोई भी बीटा वर्जन होगा तो आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं और जो भी न्यू फीचर्स आने वाले उनको यूज़ सबसे पहले कर सकते हैं। जैसे कि है जो न्यू feature आने वाला है whatsapp में वो है whatsapp का स्टोरीज़, जो सेम इंस्टाग्राम स्टोरीज़ की तरह है, तो उसको आप यूज़ कर पाएंगे may be. So next trick जो है वो ये है कि आपको आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली whatsapp पे इमेजेस और video सेंड करते होंगे जो कि ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन की जो गैलरी है उसमें सिंक हो जाते हैं और आपको वहाँ पे दिखने लग जाते हैं whatsapp इमेजेस के नाम से। तो अगर आपको वो पसंद नहीं है, आपको उसको हाइड करना है जो कि बहुत लोग चाहते हैं, तो वो आप कैसे कर सकते हैं, आपको उसके लिए सिंपली अपने फ़ोन के फाइल मैनेजर या फिर माई फाइल सेक्शन में जाना है और देन आपको वहाँ पर जाना है whatsapp में, देन मीडिया, देन आपको जो भी फोल्डर हाइड करना है गैलरी से उसको आपको रीनेम करना है और उसके आगे आपको डॉट लगाना है, जैसे मैंने यहाँ पे लगाया whatsapp इमेजेस के आगे डॉट। और जैसे ही मैं ये करता हूँ इस जगह से माइल फाइल से और गैलरी से भी ये फोल्डर जो है वो हाइड हो जाएगा। और फिर अगर आपको ये किसी बाय चांस आपको ये फोल्डर वापस लाना है किसी भी कारण के लिए, तो आपको सिंपली माई फाइल के आपको सेटिंग में जाना होगा, देन आपको क्लिक करना है या फिर अनेबल करना है शो hidden फाइल्स को, और फिर आपको वो फोल्डर दिख जाएगा। देन आप उसके आगे से रीनेम करके डॉट को हटा दो और फिर वापस से वो फोल्डर आपकी गैलरी में और माई फाइल में आ जाएगा। ओके, सो नेक्स्ट trick जो है उसको यूज़ करके आप अपने फ्रेंड को या किसी को भी whatsapp पे मैसेज कर सकते हैं बिना अपने फ़ोन को टच किए। तो आप करना कुछ भी नहीं है, सिर्फ बोलना है okay Google send a WhatsApp message to Harshit.
Chat with Harshit, sure. What's the message?
What's up bro,
Got it. Do you want to send it or change it?
cancel it. So ऐसे करके आप अपने फ्रेंड को मैसेज कर सकते हैं सीधा, अ, गूगल नाउ का यूज़ करके।
Okay, no problem.
और नेक्स्ट trick जो है वो है टू स्टेप वेरिफिकेशन। तो ये बेसिकली एक बिल्कुल नया feature है जो whatsapp ने ऐड किया है न्यू वर्जन में, न्यू अपडेट में। तो इसके लिए आपको जाना है अगेन whatsapp में, देन तीन डॉट्स में, सेटिंग्स में, अकाउंट में, और फिर आपको एक नया ऑप्शन मिलेगा जो कि है टू स्टेप वेरिफिकेशन। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो दैट मीन्स ऑब्वियसली आप पुराना वर्जन यूज़ कर रहे हैं। ऐप को अपडेट करो प्ले स्टोर से या फिर ऐप स्टोर से। उसके बाद इसको ओपन करना है आपको, देन आपको यहाँ पे 6 डिजिट का पासकोड एंटर करना है, उसको कंफर्म करना है और उसके बाद आपको अपना ईमेल एड्रेस एंटर करना है जो कि यूज़ होगा अगर आप ये पासकोड भूल जाते हैं तो रीसेट करने के लिए। उसके बाद से अगर कोई भी बंदा, अ, दूसरे फ़ोन में आपके फ़ोन नंबर से whatsapp पे वेरीफाई करने की ट्राई करता है, जो आपका whatsapp पे नंबर है उसको वेरीफाई करने की ट्राई करता है किसी और फ़ोन में whatsapp पे, तो उससे सबसे पहले यहाँ पे ये पासकोड मांगा जाएगा, उसके बाद ही वो कुछ भी यहाँ पे कर पाएगा। तो बेसिकली whatsapp ने एक नया feature यहाँ पे ऐड किया है और ज़्यादा आपके अकाउंट को सिक्योर बनाने के लिए और थोड़ी सी और सिक्योरिटी, अ, whatsapp में ऐड करने के लिए। तो अगर आपको यूज़ करना है तो आप कर सकते हैं, कोई भी यहाँ पे ज़रूरी ये नहीं है, एक ऑप्शनल feature है। और नेक्स्ट trick जो है वो ये है कि आप कैसे whatsapp को यूज़ कर सकते हैं अपने लैपटॉप में या फिर पीसी में, वो भी ऑफिशियली, कोई भी फेक नहीं, बिल्कुल सेम whatsapp सेम चैट्स के साथ में, वो भी विद इन फ्यू सेकंड्स। तो उसके लिए सबसे पहले आपको whatsapp इंस्टॉल करना होगा अपने विंडोज़ लैपटॉप में। उसके लिए मैंने आपको नीचे लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में ऑफिशियली whatsapp की वेबसाइट से। इंस्टॉल करने के बाद अपने लैपटॉप में आपको उसको ओपन करना है और आपको एक बार कोड वहाँ पे दिखेगा। तो उसके बाद आपको अपने फ़ोन में, endroied फ़ोन में, अभी जो भी आपके पास फ़ोन है उसमें whatsapp को ओपन करना है। देन आपको ऊपर तीन डॉट पे एक ऑप्शन मिलेगा whatsapp वेब का, उस पर आपको क्लिक करना है और फिर आपको प्लस आइकन पे क्लिक करना है और आपको कैमरा खुल जाएगा। आपको क्यूआर कोड को स्कैन करना है और विद इन फ्यू सेकेंड्स whatsapp जो है वो सेम whatsapp आपका आपके, अ, लैपटॉप में सिंक हो जाएगा और फिर आप उसको यूज़ कर सकते हैं, अ, ऑब्वियसली इंटरनेट के थ्रू, वो भी एक बिल्कुल न्यू यूजर इंटरफेस के साथ में। और नेक्स्ट trick जो है वो बेसिकली बहुत ही सिंपल और बेसिक trick है, बट फिर भी बताता हूँ मैं आप सबको, वो ये है कि अगर आपके whatsapp पे ग्रुप है, फैमिली ग्रुप या फिर, अ, फ्रेंड्स का ग्रुप कोई भी है, तो उसमें बहुत सारे ब-, लोग होते हैं, तो आपको किसी को रिप्लाई करना है तो कंफ्यूजन होती है कि आप किससे बात कर रहे हैं। तो अब एक न्यू feature आ चुका है whatsapp में, बहुत टाइम हो चुका है, बट अगर आपको पता नहीं है तो आपको उस मैसेज को होल्ड करना है जिसको आपको रिप्लाई करना है, जिस भी बंदे को, उसका मैसेज आपको होल्ड करना है। ऊपर आपको एक एरो का ऑप्शन मिलेगा, लेफ्ट एरो, उस पर आपको क्लिक करना है और फिर आप उस।